पाचवे टेस्ट मैच में टीम इंडिया की करारी हार के बाद भारत के पुर्व खिलाडियों का टीम इंडिया के उपर गुस्सा फटका है वहें उन्होंने साला दे डाली राउल डवीड को जलिए आपको बताते उसी के बारे में भारत के पुर्व सलामी बलेबाज से ही दो एक से आगे थी और भारते टीम पाचवा टेस्ट में जितने के बहुत नस्दीक थी वहां से भारते टीम के हाथ से इंग्लेंड ने मैच छीन लिया जी यहां सैवाग ने लिखा कि भारत के सामने कई मसले हैं सिर्थ 6 बलेबाजों में पुजारा और पंत ही रन बन जाने होंगे और इसकी अलावा सहबाग में गिनबाजों को भी गुस्ता दिखाया उने बताया कि चौते पारी में भारते टीम की गिनबाजी खराब हुई जी आपको जानकारी के लिए बता दे कि भारते टीम ने पहले बलेबाजी करते हुए पंत और जड़ेजाग के सतक कि बदावलत 416 रन बनाये थे जबाब में इंग्लेंड की टीम 284 रनों पर सीमड गई थी भारते टीम दूसरी पारी में सिर्फ 245 रनी बना पाई इंग्लेंड के सामने 380 रनों का लाच्छे था जिसे जोई रूट और जॉनी बेस्टों के सतकों के बदावलत कि दूसरी पारी में खराब बलेबाजी और खामियाजा टीम को भुगतना पड़ा तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि भारते टीम के कप्तान जस्पी दुम्रा का भी मानना है कि खराब बलेबाजी के हुझे से हम ये मुकाबला हा रहे हैं पहले पारी में पंत और ज साइध हुआ ठोट होटी तो भारते टीम इस इंग्ला जीत भी जाती यह मुकाबला भुग द्रो दोर यहां पर दूसरे पारी में पुरी तरह फ्लॉपी गिनबाजी और बलेबाजी बागी इस वीडियो वीडियो करते हैं आपकी क्या रहा है भारते टीम के इस मुकाबले कि बारत्य टिम कहां पर पीछे रहा गए इंगले टेम से क्या दूसरी बारे में और अच्छी बन्लेबाजी होसकती ती क्या गिंद बाजो ने मैच हो इसके ऊपर आप लोग अपनी राइज ज़रूर बताएं इस वीडियो कहीं से माप्त करते हैं अभी तक आप लोग हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दिजिए आपको किर्केट के मैदान से जुड़ी हर अपडेट्स मिल जाएगी